दोस्तों, सीमा भगोड़ी का भांडा फूट चुका है और तार तार हो चुकी है, सारी खोजें निकल चुकी है, सब चीज़ निकल कर आ चुका है। आज मैं बहुत सारे ऐसे खुलासे करने वाली हूँ जिसे सुनकर आप ज़रूर आपको खुशी भी होगी और जो कुछ लोगों को दुख भी होगा। सबसे पहले किसी ने मुझे मेरे वीडियो पे कमेंट किया था और कहा था, तुम जैसी औरतों की वजह से हमारा देश महान नहीं है, हमारा देश महान है मर्दों के वजह से और मर्द ही सीमा को बचाने आएगा। तो सबसे पहले मैं कह दूँ, थूकती हूँ आप जैसे मर्दों पर, जो आप ऐसी औरतों को जो अपने पति को धोखा दे के अपना घर बर्बाद करके अपने बच्चों की ज़िंदगी दाव में लगा के दूसरे मुल्क में भाग कर जाती है, नाजायज़ रिश्ते में जाती है और उस पति का नाम वहाँ पर इस्तेमाल करती है जहाँ पर उसको ज़रूरत पड़ती है। तो आप जैसे मर्दों पर थू है मुझे। और कमेंट हिंदी में है तो जाहिर सी बात है तुम इंडिया से हो, हमारे हिंदुस्तान को आप जैसे मर्द, आपको मर्द कहने में भी शर्म आती क्योंकि आप मर्द नहीं होते हो। और हमारे देश की बेटियों से जो सच के लिए आवाज़ उठाती है उसे कहती है तुम जैसी औरतों के कारण हमारा देश महान नहीं है, हमारा देश महान है चरित्रहीन महिलाओं की वजह से, जो अपने पति के साथ गद्दारी करके उसका सब कुछ बेचकर दूसरे मुल्क में जाकर अपने देश द्रोह को साबित करती है और उस मुल्क के खिलाफ नारे लगाती है। तो तुम वो गद्दार हो। तो मुझे किसी ने कहा था सीमा को ए, ए, सीमा के पास दो कितने तीन करोड़ रुपए जो भी, उसमें से सीमा तुम्हें एक करोड़ रुपए दे देगी। तो भाई तुम जैसे, अब क्या कहूँ मैं, यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ नहीं बोल सकती, इसलिए बहुत कुछ जुबान है हमारे अंदर भी कि हम जवाब दे सकें। आपने आ, सुना होगा ना डायलॉग दे, क्या फिल्म, कौन सी फिल्म थी, देव देव बाबू, कौन सा फिल्म था देव, उसमें बोले थे एक चुटकी की सिंदूर की कीमत तुम क्या समझोगे देव बाबू। वो इसलिए सीमा को उस एक चुटकी सिंदूर की कीमत अपने पति को धोखा देने की और उस जो लप्पू ने उसके मांग में भरा है एक चुटकी सिंदूर, उसकी कीमत तीन करोड़ रुपए से चुकानी है। और लप्पू को सिंदूर भरने की कीमत तीन करोड़ रुपए से चुकानी है। एपी सिंह को अपनी बहन को बहन कहने की कीमत, मीना सचिन मीना कहने की कीमत पाँच करोड़ से चुकानी है। तो एक चुटकी सिंदूर की कीमत, वो जो फिल्म था देव आ, क्या था देव बाबू या कुछ इस तरीके का था, मैं भूल गई हूँ उसका नाम। तो तीन तीन छः पाँच कितना होता है, छः पाँच ग्यारह करोड़ से चुकानी पड़ेगी। और साथ ही सीमा के जो चाहने वाले हैं उनको अब संपैथी दे रहे हैं कुछ लोग वीडियो में, कुछ नहीं होगा, भगवान तुम्हें बचा लेगा, तुम सच्ची हो, तुम सही हो, तुम मुजरा करोगी हमारे देश में, तुम्हारे लिए सारे रास्ते खुले हैं, भगवान पे तरस खाओ। और जैसे कि आपने देखा आज रोते हुए भगौड़ी आज आंसू बहाते हुए एक रील आ रहा था, सुकून मिला दिल को का, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये औरत रुला चुकी है। ये हमारे उन आर्मी के जवानों को, एसएसबी के जो जवान दो सस्पेंड हुए हैं, जिनका दर्द हमें है, उसके परिवार को रुला चुकी है, जो इस भगौड़ी की वजह से सस्पेंड हुए हैं बॉर्डर से। और ये रुला चुकी है उस गुलाम हैदर को जिसके साथ इसने इतने साल गुजारे, उसके बच्चों को लेके नाजायज़ तरीके से भागी, इसने धोखा दिया, उसकी प्रॉपर्टी बेची, उस इनलीगल तरीके से हमारा बॉर्डर क्रॉस करके हमारे भारत के अंदर आई। और ये रुला चुकी है उन सारे भारतीयों को जो आज तकलीफ में है इस औरत की गंदी हरकतों से, जो इसने समाज को मैसेज दिया है। कहते हो ना कि तुम्हें क्यों खुंदक है सीमा हैदर से, मुझे ही नहीं है भाई, आज पूरे देश को खुंदक है इस औरत से। इतनी नीच घटिया गिरी हुई औरत आज तक हमारे देश में नहीं आई। मैं ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करती थी, लेकिन इसने अपने सारे दायरे क्रॉस कर दिए, सारी लिमिट पार कर दी इसने। इसने जो नहीं करना था उससे भी बढ़कर किया। और जितना ये दिखावा करती, जितना ये ढोंग करती, जितना ये संपत्ति गेन करने की कोशिश करती, उतना ही हमारे अंदर से उबाल आता है। ये आ, कल वो कुछ औरतें कह रही थी जो वहाँ जाती है, तो थू है ऐसे लोगों पे जो इसके घर जाते हैं, ऐसे लोग ऐसे लोगों के कारण फेमस होना चाहता है। कितने दिन अपने घर के चूल्हे जला लोगे भाई? हमसे बोलते हो अपना यूट्यूब चैनल चलाने के लिए हम इसका नाम लेते हैं, तो ऐसे लोगों को गंदगी को मिटाने के लिए हम आ, इसका नाम लेते हैं। तो आपकी हिम्मत, आप ऐसे लोग जो देशद्रोही हो, गद्दार हो, आप लोग इस तरीके की हरकतें करते हो, ऐसे लोगों को अपने देश में शरण देते हो, ऐसे लोगों को बढ़ावा देते हो, ऐसे लोगों को इसमें और आदमी ही नहीं, वो औरतें भी हैं जो अपना यूट्यूब चैनल इसके नाम से चला रही है। सबके जो चैनल है वो इसी के नाम से शुरू हुए हैं। इसी के नाम से क्यों? जब से ये आई है तभी से उन्होंने शुरू किया है। मेरा चैनल इसके आने से पहले से शुरू हुआ और सारे इसमें सामाजिक मुद्दे हैं। हमारा लक्ष्य होता है अपनी बात को समाज के बीच तक लाना, ऐसी गंदगी को साफ करना। ऐसी गंदगी को साफ करने के लिए हम किसी भी हद तक गुजर जाते हैं। आपकी हिम्मत हो तो आप चिल्लाते रहो, बौखलाते रहो, क्योंकि <laughs> साफ दिख रहा है आपका बौखलाहट। सीमा हैदर जाने वाली है, इसके ऊपर जुर्माना लग चुका है। और अभी अभी मैं देख रही थी मोबिन मलिक साहब का नया अपडेट, जिसमें उन्होंने बोला है कि ये माफ़ी मांगे, अगर पैसा नहीं है तो माफ़ी मांगे, एपी सिंह के पास पैसा नहीं है तो माफ़ी मांगे, जनता से माफ़ी मांगे, सारे मुल्कों की जनता से माफ़ी मांगे। सबके जज्बातों से इन लोगों ने खेला है, ये कहीं पे चूके नहीं है। थोड़ा सा सीमा को सीमा हैदर कहने में उसके भाई का खून खोल जाता था। सीमा सचिन मीना बोलिए, सीमा हैदर नहीं बोलना है, मैं केस कर दूंगा, केस कर दूंगा, जो कि वास्तव में वो कुछ थे ही नहीं केस करने में। अपनी उस डूबती बहन की नैया बचाने के लिए भी नहीं थे। धोखा, झूठ, फरोब। अब मैं एक वीडियो देख रही थी जो पाकिस्तान के चैनल पर चल रहा था, जिसमें कहा जा रहा था।
कि ये कल बीमार हुई है, इसको अस्पताल में भर्ती कराया है, मरणासन हालत में है और इसको डिप्रेशन में चली गई। तो कहाँ तक सच है मुझे नहीं पता, क्योंकि कई लोगों ने कमेंट करके पूछा था मुझे लाइव में कि ऐसा है क्या, लेकिन मुझे नहीं पता। जब तक मुझे अंदर खाने चीज़ें पता नहीं चलती ना, तब तक मैं सोशल मीडिया पे नहीं बताती हूँ। और अंदर खाने लोग इसके जो चटोरे हैं, जो इसके घर जाते में उन लोगों से मेरा संपर्क नहीं है, लेकिन कानूनन जो चीज़ें हैं उनसे जो भी चीज़ मुझे पता चलती है मैं सोशल मीडिया पे आपके थ्रू आपको बताने की कोशिश करती हूँ। अब ये भगौड़ी ने इस तरीके से शर्मसार किया है समाज को, इस तरीके से दरिंदगी की इसने हद पार कर दी, अपनी बच्चों की ज़िंदगी से खिलवाड़ कर चुकी है और लोगों को अब आग लग चुकी है कि हमारे भारत की महिलाएं बढ़ चढ़ कर आवाज़ उठा रही हैं। और मैं सल्यूट करती हूँ उन महिलाओं को और उन चैनल को, जैसे श्रावणी मिश्रा जी जैसे उनका चैनल उड़ा दिया भगौड़ी ने, तो फिर भी वो दूसरे चैनल से आवाज़ उठा रही है और लगातार ये कोशिश रंग लाई है। हैदर को इंसाफ मिलेगा ज़रूर, क्योंकि भगौड़ी अब समझ चुकी है। जो इतना ये ड्रामा करती है, इतना ढोंग करती है, कहीं ना कहीं किसी न किसी बड़े शख्स का सपोर्ट है इसे। अब मुझे भी लगता है जो इतना उससे आज इसका आंसू बहाते हुए वीडियो देखकर लग रहा था कि अब शायद ये, लेकिन ये इसने फिर एंड में बोल दिया कि मेरा एनिवर्सरी का गिफ्ट आया है। अब वो एनिवर्सरी हैदर की एनिवर्सरी को बोल रही है, लप्पू की एनिवर्सरी को बोल रही है। अब ये खुद कंफ्यूज है मैं किस एनिवर्सरी की बात करूं, क्योंकि लप्पू की एनिवर्सरी की बात करती है तो ये लंबी जाती है जेल, क्योंकि इसने साफ लिखा है बेल के कागज़ में कि मैं गुलाम हैदर की पत्नी हूँ। सिंदूर ये उससे भरवाती है सोशल मीडिया पे, अपने हाथों से ये एक ऐसे उसमें जा चुकी है जहाँ से निकलना अब इसका नामुमकिन है। अब भगवान भी चाहे ना, इसका अल्लाह भी चाहे, ये इस गुनाह से नहीं निकल सकती। अगर ये रो के घुटने टेक के गिड़गिड़ा के माफ़ी मांग के सोशल मीडिया या किसी भी थ्रू से कहती है किसी भी चैनल पे, तो शायद इसको ये बच जाए, लेकिन नहीं लगता भाई ये अब बच बच सकती है, क्योंकि यह किसी भी हाल में उस लप्पू को ऐसा बनाए पड़ी है कि लप्पू मेरी ज़िंदगी मेरा जहां, अरे अब क्या कहूँ, मुँह से वो शब्द निकल जाएगा ना, अच्छा नहीं लगेगा। तो कम से कम इतना तो सोच कि तू कर क्या रही है, तू कर क्या रही है। हद इसे पार कर चुकी है, पूरी तरह के साथ पार कर चुकी है भाई। उस नाजायज रिश्ते को जायज देने की, करार देने की कोशिश इसकी सब फेल हो चुकी है कानून नन। मोबिन मलिक साहब का थैंक यू, और हम साथ में हैं मोबिन मलिक साहब का सल्यूट करते हैं कि हमारे देश में अगर ऐसे वकील हुए तो किसी भी प्रताड़ित व्यक्ति को कोई भी कानून का वो नहीं होगा, कानून का उनको भरोसा रहेगा अपने कानून पे। और जैसे कि मोबिन मलिक साहब ने कहा, वो पाकिस्तान की जो विदेशी जो बंदी हैं उनसे भी मिले वहाँ पाकिस्तान जेल में, उनके लिए भी बहुत सारी सुविधाएं प्रोवाइड कराई। सबरजीत से के लिए भी उनने दो बार सबरजीत से भी मिले थे जब भी एमबीसी पाकिस्तान सॉरी पाकिस्तान जाते थे। और वहाँ के जो अंसार बर्नी जी है, जो पाकिस्तान जो विदेशी मुजरिमों का केसों के बारे में डिस्कशन करते थे, उनके लिए संपत्ति करते, उनसे मिलते थे और उनसे डिस्कशन करते थे। अब सीमा हैदर केस तूल पकड़ चुका है और ये बहुत लंबा नपेगा और बहुत बुरी तरीके से इसकी भंडाफोड़ हो चुका है। जैसे सोशल मीडिया में लोगों को धड़ल्ले से धमकी दे देती थी, खुलेआम हंसती थी, ओपन बिल्कुल बेहयाओं की तरह हंसी हंसती थी। इसने बेशर्मी की वो सारी सीमाएं पार करके रख दी थी। तो अभी से पता चलेगा कि बहुत जल्दी इसको भी अच्छी न्यूज़ आएगी, बहुत जल्दी अच्छा खबर मिलेगा। तो thank you so much दोस्तों, मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से हमेशा अपने समाज के लिए एक अच्छी प्रेरणा लाने की कोशिश करती हूँ। डेली सुबह आठ बजे मेरा वीडियो आता है, उस पर अपना प्यार बनाए रखें और आपके जीवन की कोई प्रेरणा भरी कहानी है तो ज़रूर शेयर करें ताकि मैं अपने चैनल के माध्यम से लोगों में एक प्रेरणा दिखा सकूँ। और अगर नेक्स्ट टाइम मेरा वीडियो देखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। फौजी भाई का बेटा भी आ चुका है मेरे साथ। बेटा डॉक्टर बनोगे या आर्मी ऑफिसर? डॉक्टर। फिर से कह रहा है डॉक्टर बनूंगा, क्योंकि आर्मी वाले घर नहीं आते, पापा बहुत दिन में आते हैं ना। ये तकलीफ होता है बच्चों का, हमारे आर्मी पुलिस वालों का, कि हमारे जो देश की रक्षा करते हैं वो अपने बच्चों की रक्षा नहीं कर पाते, अपने घर नहीं आ पाते। रक्षा तो करते हैं, मतलब घर नहीं आ पाते हैं किसी खुशी के मौके पे, तीज त्योहार के मौके पे उनकी ड्यूटियाँ वो बॉर्डरों में देते हैं और अपने देश के लिए एक प्रण उन्होंने लिया होता है कि अपने देश की सुरक्षा के लिए हम अपना परिवार को भी त्याग देंगे। यही दर्द हम लोगों के ऊपर होता है जिसके लिए हम बोलते हैं। ऐसे लोगों के वजह से, सीमा हैदर जैसे घुसपैठियों की वजह से हमारी आर्मी, हमारा पुलिस फोर्स कहीं ना कहीं एक संदेह के घेरे में आ जाता है। अभी दो सस्पेंड हुए हैं जो एसएसबी के जवान, बहुत दुखद हुआ है उनके साथ। तो thank you so much दोस्तों, यही एक तकलीफ होता है जो हमें शेयर करना पड़ता है। जो आप लोग कहते हो कि आप कौन होती उस पर सवाल उठाने वाले, तो आप कौन होते हो हमारे आर्मी के जवानों पर सवाल उठाने वाले, हमारे देश के विरोधियों, जो विरोधी होते देशद्रोही, उनको सपोर्ट करने वाले। तो मुझे कमेंट के माध्यम से जवाब जरूर दें। Thank you so much, तहे दिल से धन्यवाद।